हलो फ्रेंड्स तो आज की रेसिपी है पनीर स्टर्फ्ट स्प्राउटेड मौंग दाल चीला तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं इसके लिए हमें चाहिए एक कप स्प्राउटेड ग्रीन मौंग ये साबूत मूंग है, हरा धनिया, इसमें सीक्रेट ये है कि सब हरा धनिया काट कर डालते हैं, लेकिन हम पीस कर डालेंगे, पीस कर डालने से न, टेस्ट और भी दुगना हो जाता है, एक इंच अदरक का टुकडा, दो हरी मिर्च, और थोड़ा सा चीरा, ये सारी चीज़े ह पीसने के प्रोसेस में, अब हम लेंगे एक मिक्सर जार, और इसमें डालेंगे भीगाई हुई मूंग दाल, अब हम इसमें एड़ करेंगे बाकी के इंग्रीडियंट, जीरा एड़ कर देंगे, अब इसके बाद हम हरी मिर्च को आट करेंगे, अब हम अधरक को भी बड़े बड़े निया को हम तोड़ कर डाल देंके इस तरह से connect सब चीजों को ग्राइंड कर लेंगे हमने ग्राइंड कर लिया है और देखे हमारा बैटर कुछ ऐसा लग इसकी consistency इस टाइप से होनी चाहिए. बैटर ना ही बहुत ज़्यादा पतला और ना ही बहुत ज़्यादा काढ़ा होना चाहिए. Medium consistency का हमें बैटर रखना है. अब हम इसमें add करेंगे थोड़ा सा नमक. नमक आप अपने स्वादनुसार डालिए. इसके बाद हम add करेंगे एक चुटकी हल्दी. हल्दी से रंगत बहुत अच्छी आती है. अब हम इन दोनों को mix कर देंगे. देखिए इसका color कितना अच्छा खिल की आने लगा है. अब सारी चीजें mix हो गई है. अब हमारा बैटर तयार हो गया है. अब हम बना लेते हैं चीले के लिए filling. फिलिंग बनाने के लिए हमें चाहिए थोड़ा सा पनीर. पनीर मैंने ये घर में दूद फाड़ कर बनाये हैं. पनीर को इस तरह से क्रमबल कर लेंगे. अब पनीर में हम एड़ करेंगे एक टेबल स्पून धनिया. बारीक कटा हुआ. अब हम इसमें एड़ करेंगे थोड़ा सा नमक. नमक हमने अपने बैटर में भी डाला है तो थोड़ा सा ध्यान से डालेंगे. इसके बाद हम एट करेंगे थोड़ी सी देगी मिर्च ये मिर्च तीक ही नहीं होती और कलर अच्छा देती है अब हम इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरह से अराम-अराम से चला कर मिक्स करेंगे देखे अब हमारी फिलिंग भी बनकर तयार हो गई है तो अब चलिए चलते हैं चीला बनाने के प्रोसेस में अब हम एक नान स्टिक पैन को तवे पर रखेंगे पैन गरम हो चुका है चेक कर लेंगे अब हम इसे एक गीले कपड़े से पहुँचेंगे अब हम इसमें अपना बैटर डालेंगे देखे हमने इसमें दो चम्मच बैटर डाल दिया है अब हम इसको ऐसे घुमा घुमा के फिलाएंगे बैटर को हमने फिला दिया है फ्लेम को हम लो मीडियम पर रखेंगे अब हम इसमें एक चम्मच घी फिला देंगे घी हमें चारो तरफ ऐसे फिलाना है क्योंकि हम इसे थोड़े ही घी में बना रहे हैं तो इस तरीके से हम पैन को उठाके घुमा देंगे ताकि घी सारे तरफ पहुँच जाए देखिए घी डिजर्व करने लग गया है अब हम इसे कवर करके दो मिनट के लिए पकाएंगे दो मिनट हो चुके हैं अब हम पैन का कवर हटाकर चेक करेंगे देखिए हमारा चीला नीचे से पक चुका है अब हम इसे दूसरे साइड फ्लिप कर देंगे अब हम इसे फिर से कवर करके तीस सेकिंड के लिए बस पकाएंगे अब कवर हटाकर चेक करेंगे इसे फिर से फ्लिप कर देंगे अब हम इस पर अपनी फिलिंग लगाएंगे चीला हमारा पक चुका है तो अब बस फिलिंग लगाकर हम चीले को फोल्ड कर देंगे इस तरह से सावधानी से फोल्ड करेंगे तो इस तरह से हमारा एक चीला बन चुका है अब हम फिर से पैन को क्लीन करेंगे और बैटर डालेंगे दो चम्मच बैटर डालेंगे फिर इसे इसी तरह से फैलाएंगे पुरा सरकल बनाएंगे देखिए बैटर कितने अच्छे से फैल चुका है अब हम इस पर घी डालेंगे इस तरह से चारो तरफ घी डाल देंगे फिर से पैन को घुमा कर खी इम चारो तरफ फिला देंगे अब हम इसे कवर करके दो मिनट के लिए पकाएंगे चीला हमारा पक चुका है अब हम इसे फिलिप कर देंगे और 30 सेकंड के लिए फिर से कवर कर देंगे अब 30 सेकंड के बाद हम इसे चेक करेंगे इस तरह से इसको वापस फिलिप कर देंगे और अब हम इस पे अपनी फिलिंग लगाएंगे बची वी फिलिंग हम इस पे लगा देंगे अब फिलिंग लगाने के बाद हम अपने चीले को फिर से फोल्ड कर देंगे तो इसी के साथ हमारा दूसरा चीला भी तयार हो गया है तो जी लीजिए तयार है बहुत ही टेस्टी, हल्दी and nutritious पने डिस्टर्फ्ट मौंग दाल चीला खाने में तो टेस्टी है ही साथी साथ बहुत ही हल्दी है क्योंकि ये प्रोटीन से पैक है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब तो माई चैनल थैंक यू फो वाचिंग